एलो दोस्तों आपने ओसकर आवर्ड देखा होगा और इस स्टैचू को भी देखा होगा पर क्या आप जानते हैं यह स्टैचू है किसकी और अवारा कुत्ते यानि स्टेट डॉग कौन सी ब्रीड के होते हैं आज आप इस वीडियो में ऐसे अमेजिंग फैक्ट के बारे में जानेंगे तो वीडियो को पूरा एंट जरू देखना सो लेट स्टार्ट वीडियो फैक्ट नुमर फाइफ दोस्तों कि आप जानते हैं तमिल नाडू के वेलोर नगर में माता महलक्षमी का एक ऐसा मंदिर है जिसको बनाने में 15,000 किलो सुद्ध सोने का यूज किया गया ह और इस मंदिर को दक्षिन भारत का गोल्डन टेंपल भी कहा जाता है जिसे साल 27 में भक्तों के लिए खोला गया था और वहीं अम्रित्सर के गोल्डन टेंपल में 750 किलो सोने का ही यूज किया गया है फैक्ट नमबर 4 दोस्तों कि आप जानते है माउस का असली नाम क्या है साइद बहुत से लोगों को पता नहीं होगा कि माउस एक प्रकार का इंपुट डिवाइस है जिसका रियल नेम पॉइंटिंग डिवाइस है फैक्ट नमबर 3 दोस्तों कि आपने कभी सोचा है कि जो अवारा कुट्टे होते यानी स्ट्रे डॉक्स उनकी कौन सी ब्रीड होती है जैसे आप जो अपने घरों पर अलग-अलग ब्रीड के डॉक्स को पैड बनाते हैं उसी तरह स्ट्रे डॉक्स की भी तो कोई न कोई ब्रीड होती होगी क्या आपको पता है इसके बारे में अगर जानते हैं तो कॉमेंट में बताएं वैसे जो stray dogs होते हैं उनकी breed पैरिया होती है Fact No.2 दोस्तों कि आप जानते हैं महराश्टरा के सोलापुर जिले में एक village है जिसका नाम सेथपाल है और आपको जान का हरानी होगी कि इस गाउं में लोग सापों के साथ रहते हैं जैसे सहरों में लोग dogs और cats के साथ रहते हैं और जिस साप के साथ रहते हैं वो कोई ऐसा विसा साप नहीं है बलकि कोबरा साप है जो की world के सबसे जरीले सापों में से एक है और सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि यहाँ पर ना तो सांप किसी को कोई नुक्सान पहुचाते हैं और ना ही लोग बलकि जब भी यहाँ पर लोग घरों को बनाते हैं तो सांपों के लिए एक चोटी सी जगा भी बनवाते हैं जिसे देव स्थरम नाम देते हैं और साथ ही कोबरा साप की पूजा भी करते हैं और दोस्तों यहां के लोगों के जीवन में साप इस तरह से हिस्सा बन गए हैं साप घरों के साथ साथ बच्चों के साथ क्लास रूम में भी चले जाते हैं और इस परंपरा की सुरात कब और कै से हुई या आज तक किसी को मालूम नहीं है फैक्ट नुमर वन दोस्तों ऑसकर अवार्ड एंटर्टैन्मेंट इंडिस्ट्री में दिया जाने वला सबसे बड़े अवार्ड में से एक है और हर फिल्मेकर और हर सैलिब्रेटी का एक ड्रीम होता है कि वो अपने फिल्मी करियर में एक पर जरूर इस अवार्ड को जीते पर दोस्तों कि आप जानते हैं जो ये आसकर अवार्ड पर आपको एक स्टैचू दिखती है वो आखिरकार है किसकी मैं आपको बता दू कि जो ये आसकर अवार्ड पर इस स्टैचू है वो मेक्सिकन फिल्मेकर और एक्टर एमीरि ट्रॉफी बनवाने में करीब 1000 डॉलर का खर्च आता है और दोस्तो ओसकर अवार्ड को दा अकैडमी अवार्ड के नाम से भी जना जाता है और जो और्गनाजेशन इस अवार्ड को देती है उसका नाम Academy of Motion Pictures Arts and Sciences है तो दोस्तो कैसी रगी आपको यह वीडियो हमें कॉमेंट मे जरूर बताएं और इस वीडियो को जदा जदा लाइक कॉमेंट शेयर करें और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर अन कर लें ताकि आप हमारा एक भी वीडियो मिस्ट ना कर पाएं